जेसी राम सभी को रक्षबंदन के पावन प्रव की हर दिक सुब कामनाई हर बार के रज़ जैसे कि त्योहार के उपर बद्रा आई जाती है आमजन को ये समस्चा रहती कि आखरी बद्रा क्या है क्यों है वो त्योहार हर बार दो दिन हो जाते हैं देखिए भध्रा जो है ये सुर्य देव की पुत्री थी और सनी देव की बहन थी ये हर सुब कामों में विगन किया करती थी और इसलिए इसको उस जगह रख दिया गया या उस समय से ये स्रापित हो गई कि इनके समय में किसी भी कारिय को नहीं किया जाता है सुब कारिय को न जितने समय तक उस समय को ठाला जाता है और उसके बाद में हुली का देहन किया जाता है ठीक उसी प्रकार से जो रक्षा बंदन का प्रव होता है उसमें भी भद्रा को है वो छोड़कर और फिर रक्षा बंदन किया जाता है राखी का बंदन किया जाता है जो चुर्पन घान थी उसने रावन को राखी बांदी थी उस समयं भद्रा थी और कहा जाता है कि उसके पूरे कुल का विनास हो गया तब से राखी जो है वो बद्रा के अंदर नहीं बांदी जाती है बद्रा को छोड़ करके अब जो तीज तारिक और इकतिज तारिक दो बता रहे हैं उसमें क्या है तीज तारिक को क्या होगा कि पुर्णिमा तिथी लगेगी करीब साड़े दस ग्यारा वजे पूर्णी माती थी लगेगी और वो 31 तारी को सुबह सवा साथ बजे तक रहेगी अब 30 तारी को बद्रा है जो रात्री नो बजे तक है तब तक है वो रक्षा बंदन नहीं किया जाएगा और रात्री के अंदर रक्षा बंदन नहीं माना जाता है रात्री को उचित नहीं मानते हैं इसलिए रात्री में राखे बंदन नहीं सकती 31 तरिक को ही सुभ जो मोरत है वो सवा साथ तक है चोकि तव तक पुर्णिमा तिती भी है और रक्षा बंधन का त्योहार उसमें मनाना बिल्कुल उचित है और उसके बाद में भी अगर को 31 तरिक को बानता है राखे रक्षा बंधन होता है तो वो भी सुभी है क्योंकि उद्य तिती है वो माने जाती है सास्तर के अंदर पुर्णिमा तिती का उद्य है वो 31 तरिक को होगा इसलिए जो रक्षा बंधन का परव है वो 31 तरिक को मनाना ही उचित है और आपको अगर कोई संका हो तो कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं जैसरी रामन